अंतरास्टी हिंदू परिशत के संस्थापक डॉक्टर पवीन भाय तोगडिया ने आज मुरादबात की धर्ती पर बोलते वे तबलीगी जमात पर भारत में पावंदी लगाने के बात कही और उनकी मज्जीतों और मदर्सों को जब्त करने तक का बड़ा बयान दिया है दरसल वाज मुरादबात के लाजपत नगर इस्तियत राम लीला ग्राउंड में आयोजित कारेकरता संबात कारेकरब में बोल लहे थे डॉक्तर प्रवीन तोगडिया इतने भड़्चे नहीं रुके उन्होंने केंद सरकार पर तंच कस्तवे यहां तक कह दिया जानी जमात का कौन सा भाईजान सत्ता में बैठा है जो भारत को ग्रह यूद और सर्वनाश्ट की तरफ ले जाना चाहता है दरसल प्रवीन तोगडिया ने हाली में साउधी अरब द्वारा तबलीगी जमात पर लगाए गए प्रतिबन का हवाला देते हुए भारत में भी तबल तोगडिया ने देवबन में दारूर उलूम और तबलीगी जमात पर जल से जल्द बेन लगाने की बात दोहराई है जाता है जहां तक 80 मिश्वनात का प्रश्र है मैं एक महीना का भुखा थो मैं एक महीना का भुखा और यहां आकर मुझे चोकलेट दी तो भुखे विक्ति को चोकलेट मिलेगे तो भी आनंद होगा और चोकलेट से पेट भरेगा क्या 80 कोरीडर चोकलेट हैं गिंदो को संतोष तब होगा जब नंदी भगवान ग्यान व्यापी मस्जिद की और सीव मंदिर की राह देख रहे हैं वहाँ बव्य मंदिर बने, संतोष तब होगा जब मंदिर तोड़कर मस्जिद बनाई तब मस्जिद की दिवाल में एक मुर्थी बच गई है, वह सुरूंगार गवुरी की है, वर्ष में एक बार पुजा होती है, मुझे कहना है कि हम सभी की माँ सुरूंगार गवुरी हमें सरम आनी चाहिए कि मजजिद में बैठी हमारी मा सुनगार गवुली को मंदिर बनना चाहिए इसलिए कासी कॉरिडर चॉकलेट है चॉकलेट भी अच्छी होती है आनद आता है पेट भरकर संतोस नहीं होता है हिंदो को संतोस तब मिलेगा जब कासी विश्वनात का भव्य मंदिर ज्यान वापी पर और पुष्ट जनमों पर मंदिर बने और इसके आनदोलत करने की कोई जरुत नहीं संसद में कानून बनाओ क्रिशी कानून वापस लेने के बाद किसान की सूर दिखाई दे रहा है। किसान के प्रतेत परिवार को एक करोन रुप्या देना चाहिए और नूरतम सबर्थन मुल्य का कानून जल्दी बनाना चाहिए वरना देश में बहुत बड़ा किसान अंदोलंग खड़ा हो सकता है। मेरी माग है कि अफदाजिस्तान में 75,000 तालिपान लड़ा को बेदा करने वाले या तबलीग जमाद दारुर्ण देवबंद जमाते वुले माइहिन जिनका कैंद्रा सहरुनपूर देवबंद में है वही है। और भारत में उनका बहुत बड़ा देवबंद आने वाले समय में भारत में अफगानिस्तान बन सकता है। इसलिए कैंद्र सरकार ततकाल तबलीग जमाद दारुर्ण देवबंद जमायते वुले माहिंद पर प्रतिबंद लगाए। साउदी एरेबिया में मक्का मदिना इसलाम का कैंद्र है। यदि वह अपनी सुरक्षा के लिए तबलीग जमाद पर प्रतिबंद लगा सकते हैं। तो जिस भारत आतंग वाद से मिडित हैं, वह तबलीग जमाद पर प्रतिबंद लगाने में देरी क्यों कर रही हैं। कैंद्र सरकार तुरंत करें। दूसरा मुझे बताना है कि देश में जनसंख्या वृतिदर दो आ गया है। तो आज 140 करोड जनसंख्या है, 50 साल के बाद 140 करोड रहेगी। परंतों दो जनसंख्या वृतिदर में हिंदू का जनसंख्या वृतिदर पौने दो है। अब हिंदू घटने लगेगा। और आने वाले 50 वर्ष में हिंदू भारत में अलपसंख्यब हो जाएगा। दो से जादा बच्चे पर प्रतिबंद लगाने का कानौन बनाएं। और तीसरी मेरी माँग हैं कि किसी के घर में डखेती होती हैं। तो डखेती रोकने की डखेत को पकड़ने की जिम्मेदारी पुलिस की हैं। किसानों को फसल के दाम नहीं मिल रहे हैं। फसल के दाम से कम किम्मत पर उनका अन्ड खरीदा जाता है वो देश के सतर करोड किसानों के घर में डखेती है उनके कारण किसानों पर कर्ज है तो किसानों को डखेती से बचाना है तो देश में न्यूनतम समर्थन मुल्ल का कानून सभी फसलों के लिए तुरांत बनना चाहिए मैंने मेरी बात बुरी की